नकसल अभ्यान में 14 अगस्त 2023 को चाइबासा सब इंस्पेक्टर अमीद तिवारी, कॉंस्टेवल गौतम सहीध हुए थे इसी घटना के मद्दी नज़र जार्खन पुलीस और स्टेट बैंक ओफ इंडिया के सन्युक्त ततवाधान में शहीद के परिजनों को कमपन शैशन के तौर पर सब इंस्पेक्टर अमिद कुमार तिवारी को 25 लाख का चेक डीजीपी अजय कुमार सिंग ने दिया इस के अलाबाद जार्खन सरकार के तरब से दिवनगत अमिद तिवारी को 1 करोर 78 लाख मिल चुका है मोही 15 लाख का चेक कॉंस्टेवल गौतम कुमार के परिजनों को दिया गया है इस के अलाबाद जार्खन सरकार की और से ही 1 करोर 63 लाख मिल चुका है आज पुलिस मुक्षाले में एक साधे समारों के दोरान डीजेपी ने कहा कि सरकार के पॉलिसी के तहट देवनगत के परिजनों को मुआबजा रासी दी गई है जो तौरित प्रक्रिया के बाद निस्पा दित्वी है इसके अलाबा डीजेपी अजय कुमार ने कहा कि नकसलियों के खिलाफ अवियान लगतार जारी रहेगा कान के साथ अगर हमारे जवान या ऑफिसर को किसी परकार की परिशानी होती है तो विभाग हमेशा उनके साथ है इसके तहित अन्य सुविदाओं के अलावा ये भी सुविदा थी कि जो कुछ अक्सिडेंटल जो क्लेम्स होंगे वो उनका अलग-अलग केटेगरी अलग-अलग स्लेप्स स्विश कर दी गए थे तो आज हम लोग यहां पर अनफॉर्टूनेटली वैसे ही एक मौके पर आए हैं जिसमें 14 अगस्त के दिन दो जो हमारे साथी थे वो शेहिद हुए थे वो जितने भी जो नक्सल वहां पर ऑपर आपरेशन चल रहे हैं उसके ऑपरेशन के दौरान तो जैसा कि आप लोगों को बताई जा चुका है जो हमारे सब इंस्पेक्टर से अमित कुमार टिवारी उनको इस स्कीम के तैक अभी 25 लाग का जो स्टेज बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से है वो चेक दिया गया है और जो हमारे दूसरे आरक्षी गौतं कुमार से उनके पर जाएगा लेकिन यहां पैस करके आज हमनों को मिलने का यह है कि हमारा जो ऑपरेशन चल रहा है वो आगे भी विधिवत इसी तरह से चलता रहेगा और काम के साथ-साथ जो भी हमारे जवान हैं हमारे जो ऑफिसर्स हैं अगर उनको कुछी तरीके की तकलिफ होती है कोई पर आज वो आप सबके साथ शेयर कर ली जाएंगे थैंक्ट्यू जल्नावाद करें